Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग samanya विज्ञान की दसवीं सीरीज कर रहे हैं practice set की। इसके पहले के नौ वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आप लोग samanya ज्ञान यानी कि general science की प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं चैनल पे। पहला question है, कौन सा गैस जो है वो चूना पानी को दूधिया बनाता है? तो कौन सी गैस है जो चूने पानी को दूधिया बनाती है? तो वो है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस चूने पानी को दूधिया बना देती है। question नंबर टू पे आते हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग एंटीफ्रीज के रूप में किया जाता है? तो एंटीफ्रीज के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? Isopropyl alcohol, methyl alcohol, acetone या फिर फॉर्मल्डिहाइड। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका मिथाइल एल्कोहल। ठीक है, तो मिथाइल एल्कोहल का प्रयोग एंटीफ्रीज के रूप में किया जाता है और मिथाइल एल्कोहल का फार्मूला क्या है? C S three O H. Okay, next है हमारा पीतल किसका मिश्रण होता है? तो ये आपका सिंपलेस्ट question हो जाता है, आप सबको पता होना चाहिए कि पीतल जो होता है वो आपका कॉपर प्लस जिंक जो है इसका मिश्रण होता है, C C U plus Z N. तो इसमें कौन सा ऑप्शन है? यह है आपका जस्ता प्लस तांबा, ठीक है ना, कॉपर प्लस जिंक, तो ये आपका पीतल होता है। नेक्स्ट question है हमारा, कौन सा धातु ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करता है लेकिन गर्म करने पर वाष्प से प्रतिक्रिया करता है? तो वो कौन सी धातु है? ये ठंडे पानी से तो प्रतिक्रिया नहीं करेगी, लेकिन जब उसे गर्म कर, करोगे पानी को, उसका वाष्प निकलेगा, उससे प्रतिक्रिया करती है। सोडियम है, एल्यूमिनियम है, तांबा या फिर निकिल। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका एल्यूमिनियम। ठीक है, तो एल्यूमिनियम ठंडे पानी से प्रतिक्रिया नहीं करती, लेकिन गर्म करने पे जो पानी निकलता है उसके वाष्प से ये प्रतिक्रिया करती है। question नंबर फाइव है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रोग दिमाग से संबंधित है, यानी कि मस्तिष्क वाला कौन सा रोग है आपका? ओटाइटिस, ये तो आपका किससे संबंधित है? ये आपका कान से संबंधित रोग है। लेरिंगाइटिस, ये आपके गले से संबंधित रोग है, ठीक है। और हेपेटाइटिस क्या है? ये आपका फेफड़ों से, यकृत से संबंधित रोग है, ठीक है, यकृत से यानी कि लीवर से संबंधित। तो इसमें जो सही आंसर हो गया वो हो गया एंसेफ्लाइटिस। ठीक है, एंसेफ्लाइटिस किससे संबंधित है? एंसेफ्लाइटिस आपके दिमाग यानी कि मस्तिष्क से संबंधित रोग है। ठीक है, तो हेपेटाइटिस यकृत, लेरिंगाइटिस गला, ओटाइटिस आपका कान और एंसेफ्लाइटिस दिमाग से संबंधित रोग है। question नंबर सिक्स है हमारा, निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो जो निमोनिया रोग होता है वो शरीर में ये आपका श्वसन संबंधी आपका रोग होता है, तो श्वसन संबंधी रोग है तो किसको प्रभावित प्रभावित करेगा? तो ये करेगा फेफड़े को प्रभावित। ठीक है, और न्यूमोसिल नाम की दवा जो है अभी हाल ही में आपकी स्वदेशी दवा इसके लिए बनाई गई है, न्यूमोसिल। ओके, ये भी आप याद रखना। तो ये श्वसन संबंधी रोग है और निमोनिया से आपके फेफड़े प्रभावित होते हैं। question नंबर सेवन क्या है? रक्त, मानव रक्त में जो प्लाज्मा होता है इसकी लगभग कितनी मात्रा होती है? तो मानव रक्त में प्लाज्मा जो है ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो इसकी जो मात्रा होती है ये लगभग पचपन से साठ परसेंट होती है। ठीक है ना, पचपन से साठ परसेंट आपके रक्त में प्लाज्मा होता है और पैंतालीस से चालीस जो है प्रतिशत क्या होती हैं आपकी ब्लड कार्पल्स यानी कि रुधिर कणिकाएँ कणिकाएँ होती हैं। ओके, तो प्लाज्मा आपका ज़्यादा होता है पचपन से साठ परसेंट और ब्लड कार्पल्स कितने होते हैं? पैंतालीस से चालीस प्रतिशत।
लोहे की एक छोटी गोली पानी में डूब जाती है, जबकि जो है जहाज जो होता है, यानी कि जो पानी के जहाज होते हैं वो पानी में तैरते रहते हैं। यह सिद्धांत निम्न किस, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? तो प्लवन यानी कि तैरने का जो सिद्धांत दिया था वो किसने दिया था? तैरने का सिद्धांत दिया गया था आर्किमिडीज के द्वारा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। आर्किमिडीज ने जो है आपका प्लवन का सिद्धांत दिया था, ठीक। तो इनके हिसाब से जो है ये वाला जो आपका है कि छोटी गोली पानी में डूब जाती है लेकिन जहाज पानी पे तैरता रहता है, ये सिद्धांत किसके सिद्धांत पे आधारित है? तो आर्किमिडीज के सिद्धांत पे आधारित है। ओके, जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है? तो जड़त्व आघूर्ण का मात्रक क्या है? जड़त्व आघूर्ण आई इक्वल टू क्या होता है? एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है ना। तो एम आपका जो हो गया अ, किलोग्राम और आर स्क्वायर आपका मीटर, मीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो इसका जो अ, मात्रक हो गया ये हो गया आपका किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक। तो जड़त्व आघूर्ण का मात्रक आपका हो गया, अ, मीटर, अ, किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक है ना, क्योंकि आई इक्वल टू होता है एम आर स्क्वायर। और जड़त्व आघूर्ण जो है पिंड के समस्त द्रव्यमान तथा दूरी के वर्ग के समानुपाती होता है। ओके, question नंबर टेन है हमारा, पीएच मान के द्वारा पदार्थ के किस गुण का पता चलता है? तो पीएच मान के द्वारा हम पदार्थ के कौन से गुण का पता करते हैं? अम्लीय का, क्षारीय का, अम्लीय और क्षारीय दोनों का, या फिर दोनों में से किसी का नहीं। तो जो पीएच मान होता है ये दोनों गुण बताता है, यानी कि अम्लीय भी बताता है और क्षारीय, क्षारीय भी बताता है। अगर सात से जो है कम है, ठीक है, सात से मान कम है तो क्या होगा आपका अम्लीय होगा, ठीक है ना। और अगर सात से अधिक है पीएच वैल्यू तो आपका क्या होगा, ये आपका क्षार होगा, ठीक। तो ये आपका अंतर होता है इसमें। ये पीएच मान के द्वारा हम दोनों चीज़ों को पता कर सकते हैं। और जो ये पीएच होता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है पीएच का मतलब पोटेंशियल of हाइड्रोजन, ठीक है। और इसके द्वारा शरीर में अम्लीय तथा क्षारीय गुण का पता चलता है। पीएच मान अगर सात से कम है तो अम्लीय और सात से अधिक होने पे क्या होगा, आपका क्षारीय गुण प्रदर्शित करेगा। मनुष्य में कितनी जोड़ी स्पाइनल तंत्रिकाएं होती हैं? तो कितनी जोड़ी स्पाइनल तंत्रिकाएं होती हैं? तीस जोड़ी, इकतीस जोड़ी, पैंतीस या फिर चालीस जोड़ी। तो जो स्पाइनल तंत्रिकाएं होती हैं वो आपकी इकतीस जोड़ी होती हैं, कुल होती हैं आपकी सिक्सटी टू। अगर आपको पता हो कि मनुष्य में कितने जोड़ी आपकी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं, ठीक है, कपाल तंत्रिकाएं कितनी होती है तो आप कमेंट करके बताना, ठीक है, कपाल में आपकी। और ये आपका क्या है, स्पाइनल तंत्रिकाएं आपकी इकतीस जोड़ी हैं। ओके, अगला है हमारा मलेरिया परजीवी का नाम क्या है? तो मलेरिया परजीवी का नाम आप सबको पता होना चाहिए क्या है, इसका नाम होता है प्लाज्मोडियम, ठीक है। प्लाज्मोडियम नाम का परजीवी होता है आपका। आपका ये मलेरिया के मच्छर होते हैं, कौन से, मादा एनाफिलीज होती है, उसके साथ ये आपके शरीर तक पहुंच जाते हैं, ठीक है ना। तो मलेरिया जो है प्रोटोजोआ की वजह से होता है।
ये भी आप याद रखना, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ। मूत्र का असामान्य घटक है, यूरिया है, क्रिएटिनिन है, एल्ब्यूमिन है या फिर सोडियम है। तो जो मूत्र का असामान्य घटक है वो क्या होता है? वो होता है आपका एल्ब्यूमिन, ठीक है ना। एल्ब्यूमिन आपका ये मूत्र का असामान्य घटक है। बाकी और सब आपके सामान्य, ये सब आपके पाए जाते हैं। स्वस्थ मूत्र में कितना होता है? पंचानवे प्रतिशत जल और पाँच प्रतिशत कार्बनिक पदार्थ होते हैं। कार्बनिक पदार्थों में क्या-क्या चीज़ें होती हैं? यूरिया होता है, यूरिक अम्ल होता है, क्रिएटिनिन होता है, पोटेशियम ऑक्साइड होता है, ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। और इसमें जो आपका एल, एल्ब्यूमिन है ये आपका असामान्य घटक है। ओके, question नंबर फोर्टीन है, क्रेब्स चक्र का दूसरा नाम क्या है? तो क्रेब्स चक्र श्वसन से संबंधित हो गया होता है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं आपका एक दूसरा नाम इसका होता है साइट्रिक एसिड चक्र, ठीक है। तो क्रेब्स चक्र का जो दूसरा नाम है उसको बोलते हैं साइट्रिक एसिड चक्र। question नंबर फिफ्टीन है हमारा, निम्नलिखित में से शक्ति का मात्रक कौन सा है? तो शक्ति का मात्रक क्या होता है? शक्ति का मात्रक आपने क्या पढ़ा है? वाट पढ़ा है, ठीक है, वाट पढ़ा हुआ है। लेकिन शक्ति का जो फार्मूला होता है, यानी कि शक्ति बराबर क्या होता है? कार्य बटे समय होता है, ठीक है, कार्य बटे समय होता है। और कार्य का मात्रक आप सबको पता है क्या होता है? वो होता है आपका जूल होता है। और समय का कितना होता है? सेकंड होता है, ठीक है ना। तो जूल प्रति सेकंड आपका हो जाएगा इसका सही आंसर। तो ये हो गया आपका जूल प्रति सेकंड, ठीक। तो शक्ति जो है आपका क्या हो गया? शक्ति इक्वल टू कार्य बटे समय होता है। और कार्य करने की जो दर होती है इसी को शक्ति कहते हैं, ठीक है। कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? शक्ति कहते हैं। तो शक्ति बराबर क्या होता है? कार्य बटे समय होता है। तो कार्य आपका, कार्य का मात्रक जूल, समय का सेकंड हो गया। और एक वाट बराबर एक जूल प्रति सेकंड होता है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। और इसी जूल प्रति सेकंड को ही वाट कहा जाता है। बायोगैस में मुख्यतया पाई जाती है, तो बायोगैस में मुख्यतया कौन सी गैस पाई जाती है? ईथेन, मीथेन, ब्यूटेन या फिर प्रोपेन। तो बायोगैस में आपका हाइड्रोजन सल्फाइड, हाइड्रोजन, ठीक है ना, नाइट्रोजन, इस तरह की और मीथेन, ये सब गैसें पाई जाती हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है वो आपकी मीथेन गैस पाई जाती है। लगभग पचास प्रतिशत से लेके पचहत्तर प्रतिशत तक आपकी कौन सी गैस होती है? तो ये आपकी मीथेन गैस होती है। तो सबसे ज़्यादा जो है मुख्यतया यहाँ पे लिखा है, इसका मतलब सबसे अधिक जो पाई जाती है आप उसको बताएंगे। और बायोगैस बनता कैसे है? तो ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, यानी ऑक्सीजन वहाँ पे उपस्थित नहीं होता है, अनुपस्थिति में जैविक सामग्रियों के विघटन से जो है आपकी बायोगैस उत्पन्न होती है, ठीक है ना। इसमें मीथेन की मात्रा क्या होती है? सर्वाधिक होती है। question नंबर सेवनटीन है, कार्बन का अपर रूप जो विद्युत तथा ऊष्मा का सुचालक है। तो कार्बन का एक अपर रूप है, क्या हो, क्या होता है वो? ग्रेफाइट, जो कि आपका विद्युत और ऊष्मा का सुचालक होता है, ठीक है ना। बाकी और सभी जो अपर रूप हैं वो विद्युत तथा ऊष्मा के कुचालक होते हैं, जो कार्बन के और अपर रूप हैं। इनमें आपका मुख्य अपर रूप कौन सा एक आपका जानते हो आप लोग? हीरा जानते हो, ठीक है ना। ये इसमें तो आपका बिजली प्रवाहित होती नहीं, ठीक है। ताप, ताप का भी ये सुचालक नहीं है। ये आपका ये कौन सा है? ग्रेफाइट। ये विद्युत और ऊष्मा दोनों का सुचालक होता है और उत्तम लुब्रिकेंट भी होता है। इसका प्रयोग स्नेहक के रूप में भी किया जाता है ग्रेफाइट का, याद रखिएगा।
ओके, question नंबर 18 है, पौधों में होने वाली क्रियाओं में से एक जो इनका तापमान कम कर सकती है, प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन, जलीय अपघटन या फिर श्वसन। तो प्रकाश, आपका जो तापमान कम करने वाली क्रिया है पौधों में वो क्या होती है? वो होती है आपकी वाष्पोत्सर्जन, ठीक है ना। वाष्पोत्सर्जन क्रिया के द्वारा पौधे क्या करते हैं? ये तापमान वृद्धि पर नियंत्रण रखते हैं, ठीक। ये भी आप याद रखना कि वाष्पोत्सर्जन क्रिया के द्वारा पौधे तापमान वृद्धि पर नियंत्रण रखते हैं। इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति जो होती है उसको बोलते हैं हम ऑक्सीकरण, अवकरण यानी कि ऑक्सीडेशन, रिडक्शन या फिर उदासीनीकरण या फिर अभिप्रेरण। तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की जो प्रवृत्ति होती है ये कहलाती है आपकी ऑक्सीकरण, ठीक है, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में क्या है? ऑक्सीकरण एक, एक रासायनिक प्रक्रिया है, इसमें कोई भी परमाणु या आयन एक या अधिक इलेक्ट्रॉनों का त्याग करके उच्च विद्युत धनात्मक अवस्था या फिर निम्न विद्युत ऋणात्मक अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। तो ये इसमें क्या होता है? ऑक्सीडेशन में इलेक्ट्रॉनों का त्याग किया जाता है, ठीक है। पैरासीटामॉल क्या है? तो पैरासीटामॉल होता है आपका प्रतितापक और दर्दनाशक या फिर केवल दर्दनाशक। देखो दर्दनाशक भी होता है और प्रतितापक। प्रतितापक का मतलब अगर आपको बुखार है तब भी ले सकते हो, दर्द हो रहा है तब भी ले सकते हो। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि इसमें आपको दोनों मिल जाता है, ठीक है। तो पैरासीटामॉल प्रतितापक तथा दर्दनाशक है, ठीक। और इसको अगर बुखार है या फिर दर्द है तब भी आप इसका उपयोग कर सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप लाइक कर सकते हैं, आप कमेंट करके बता सकते हैं जो भी आप कहना चाहते हो, और वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।